सूर्य क्या देता है हमें?
लाइट।
रोशनी, लाइट। सूर्य के पास क्या है? लाइट, और तो कुछ नहीं है।
हाँ जी।
जब आप दिन में कहीं जाएंगे, अगर आपको कोई दिन में कहने लगे कहीं जाना है तो आप आंख मीच के चल देंगे ना कहीं भी।
हाँ जी।
और अगर रात को कहा जाए
तो फिर लाइट का अरेंजमेंट करेंगे तब चलेंगे।
आपको दस बार सोचना पड़ेगा ना, मैं जा रहा हूं, मेरे साथ कोई अच्छा ना हो जाए, बुरा ना हो जाए, ये ना हो जाए, कोई कीड़ा ना काट ले, कहीं कंच नहीं आ जाए, कोई पत्थर नहीं आ जाए, परेशानी महसूस करेंगे ना हम।
हाँ जी। हाँ जी।
ऐसे ही सूर्य लाइट है हमारे बारह लगनों के अंदर, जहां भी सूर्य बैठा होता है वहां पे वो पार्ट चमक जाता है, सबको दिखाई देता है। सूर्य का काम ये है प्रकाश देना, हीट देना। जब प्रकाश होगा तो वहां से गर्मी मिलेगी ना, गर्मी मीन्स वहां से फायदा होगा व्यक्ति।
हाँ जी।
सूर्य क्या है? लाइट, मेन प्लेनेट है। सन आता है बिकॉज, क्योंकि लाइट देता है। जो भी चीज हम पृथ्वी पर देखते हैं वो सनलाइट की वजह से देखते हैं। सूर्य सन की राशि है सिंह राशि। सिंह राशि किसी भी चार्ट में किसी भी भाव में आ जाए वहां पर लाइट लग जाएगी। मेष लगन का पांचवा भाव क्या होता है? मेष लगन वाले व्यक्ति का कहीं ना कहीं प्रेम अफेयर्स होता है, जिसको दुनिया जानती है, वो बताए या ना बताए वो अपने आप चमक जाता है। अफेयर्स के बारे में कोई नहीं बताता कुछ भी, लेकिन उसका अफेयर्स दुनिया जानेगी, क्योंकि पंचम स्थान पे सूर्य है, वहां पे लाइट लग गई।
बिल्कुल।
प्रेम तो दुनिया कर रही है। राजेश जी, आपका सूर्य कहाँ बैठा है?
गुरुजी सप्तम में।
वाह जी वाह। देखो, इनकी चर्चा इनकी पत्नी के साथ होती है। इनकी पत्नी अट्रैक्टिव होगी और सब लोग चर्चा करते होंगे उनकी पत्नी बहुत सुंदर है, ऐसा है वैसा है। क्या ऐसा कुछ है नहीं है? बहुत समझदार है, बहुत पढ़ी लिखी है। राजेश जी बताइए, यस या नो?
जी गुरुजी। जी गुरुजी है, परिवार में बहुत चर्चा है।
पूरी फिल्म इनकी, हाँ, पूरी फिल्म इनकी सप्तम स्थान किसका है? पति पत्नी का। तो निरोत्तम जी, कितनी बात पकड़ में आ रही है, क्या समझ रहे हो आप?
हाँ जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जो जिस भाव का मीनिंग है, जहां अगर वहां सूर्य बैठा तो उस पर्टिकुलर एरिया को वो हाईलाइट करेगा और स्पार्क करेगा।
है बस। श्याम सुंदर जी, आपका सूर्य कहाँ है?
ग्यारहवें भाव में गुरु जी, बुध राशि में।
बुध की राशि में है। तो फिर तो दुनिया तुम्हें बहुत ही बहुत ही पैसा वाला कहते होगे, बहुत मोटा कमाते हो, पुलिस में वैसे हो तो।
जी हाँ, मिथुन राशि में।
<laughs> ऐसा है नहीं है?
नहीं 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 गुरु जी, मैं तो कभी रिश्वत ही नहीं ली।
तो बात ये नहीं कह रहा रिश्वत, लेकिन देखो कोई रिश्वत ले या ना ले, बात वो नहीं, जिसका जो काम होता है लोग की धारणा उस पर जाती है कि हाँ इस ये ऐसा करता होगा। आप करें या ना करें इससे कोई मतलब नहीं।
समझ रहे हैं मेरी बातों को? चलिए और बताइए।
इलेवेंथ हाउस का सूर्य बेटा लोगों को आपके बारे में ये रहेगा।
है जी, क्या करो?
आप, आप ये कह रहे हो ना गुरु जी?
अच्छा, अब नवीन जी आपका सूर्य कहाँ है?
पंडित जी सेवंथ हाउस में।
<laughs> तो आपकी भी कहानी पत्नी के चारों तरफ घूमी है। कहीं पत्नी ने आपके साथ अच्छा बुरा कोई व्यवहार रखा हो, दोनों बात काउंट होती है, माइनस प्लस दोनों हो सकती है। क्या मैं कह सकता हूं कि पत्नी की तरफ आपकी चर्चा नहीं है हमेशा, पत्नी ऐसी है वैसी?
बिल्कुल रही है।
<laughs> अब बताइए नवीन जी, मैं कितनी कितनी बातें आपकी किस तरीके से बता रहा हूं, ये तरीका कितना फॉलो कर पा रहे हैं? जो लोग मिस हैं वो कितनी बड़ी चीजें छोड़ रहे हैं।
मगर हाँ, मगर मेरे सेवंथ हाउस में चार ग्रह और बैठे हैं पंडित जी।
चलो वो एक अलग बात है, मैं kundali नहीं देख रहा, मात्र खाली सूर्य को समझा रहा हूं,
हाँ सूर्य है सेवंथ हाउस में।
ठीक है ना। और उससे वो सामने लगन को भी देखेगा। आपकी पर्सनालिटी आम आदमी से अलग हटके होगी, आप अलग दिखाई देते होगे औरों से। ऐसा है या नहीं?
जी जी।
पांचवें घर।
हाँ, तो पांचवें में तो ईमानदारी से बता, बिल्कुल सच सच बता, तेने प्रेम करा नहीं करा शादी से पहले?
हाँ जी। करा था गुरुजी। जी।
वो पता था ना सबको कि उस लड़के के साथ चक्कर है।
पता था।
अब सूर्य को हमने बाद में डिफाइन किया, सूर्य क्या क्या करता है। सूर्य आत्मा का कारक है, मतलब कॉन्फिडेंस। जिसका सूर्य अच्छा है उसके अंदर कॉन्फिडेंस होगा, जिसका सूर्य खराब है उसका कॉन्फिडेंस नहीं होगा। मेष लगन में अगर फिफ्थ हाउस में सिंह राशि होती है या फिफ्थ हाउस में लाइट आ जाए, फिफ्थ हाउस होता है आध्यात्मिक ज्ञान का भी होता है, क्रिएटिव का भी होता है, लव लाइफ का भी होता है, बच्चों का भी होता है। ऐसे व्यक्ति के बच्चे बड़ा नाम रोशन करते हैं। फिफ्थ हाउस में लाइट आ गई, इसका मतलब यह है कि उसकी सारी चीज दिखाई देंगी। पांचवें स्थान के जो जो चीजें हैं वो सबको दिखाई देंगी कि इसकी स्थिति ये है। उसकी एजुकेशन भी दिखाई देगी। उसे किसी से प्यार हो गया तो सारी दुनिया को पता चल जाएगा कि उसको प्यार हो गया। कुछ क्रिएटिव करेगा उसका पता चलेगा। किसी का सिंह लगन है और सिंह लगन सिंह राशि लगन में लगन में आ जाती है तो अलग से दिखाई देगा, क्योंकि उसके लाइट आ गई। या तो वो मोटे ताजे तंदुरुस्त दिखाई देंगे, या एकदम या अच्छे दिखने वाले, या बिल्कुल सूखा रहेंगे, अलग से दिखने वाले होंगे, उनके फिजिक्स अलग से दिखाई देगी। कुंभ राशि में सेवेंथ हाउस में सिंह राशि आ जाती है। सिंह राशि जैसी सेवेंथ हाउस में आएगी तो उनकी लाइफ पार्टनर होगी, उसकी जिंदगी उसके चारों ओर घूमेगी। एग्जाम्पल, वृश्चिक लगन के जो लोग हैं उनके टेंथ हाउस में जो वृश्चिक लगन के होते हैं, अगर दसवें घर में सूर्य आ गया, व्यापार तो दुनिया करती है लेकिन उनका व्यापार बिल्कुल अलग दिखाई देगा, दूर ही से चमकेगा। कर्क राशि वालों को सेकंड हाउस में सिंह राशि का बन जाता है, क्योंकि वहां लाइट आ जाती है। उसके पास बहुत पैसा होगा, रिश्तेदार ज्यादा होंगे, परिवार की वजह से जाना जाएगा। कर्क लगन में सिंह राशि दो नंबर पे आती है। अब दो नंबर पे परिवार तो सबके रिश्ते तो वही हैं, लेकिन उससे बात करोगे, अगर किसी के दूसरे स्थान पर सूर्य होगा तो वो ये बात करेगा, मैं चाचा के ताऊ के मामे के लड़के के पास आया हुआ था, उससे बात कर रहा था। वो अपने परिवार के विषय में ज्यादा बातें करता रहेगा। और दूसरे के स्थान में सूर्य बैठ गया तो दूसरा स्थान धन का भी होता है, उसके पास पैसा हो या ना हो, दूसरे स्थान पे आए हुए व्यक्ति का पैसा दूर से दिखाई देगा। सिंह राशि की वजह से उनकी बोलने की शक्ति बहुत ज्यादा होगी, थोड़ी प्राउडी बातें करेंगे, उनका परिवार लंबा चौड़ा। सूर्य सन यूजलेस होता है, शो सूर्य शो करता है, कोई भी ग्रह किसी का कुछ नहीं बिगाड़ता। हमने उस ग्रह से संबंधित गलत कार्य किए हैं तो उसके परिणाम हमें भोगने को मिलते हैं। सूर्य जहां पर भी होगा, जहां भी बैठेगा, उसका रिजल्ट व्यक्ति कुछ नहीं करेगा, लेकिन वह हमेशा हाईलाइट रहेगा। फोर्थ हाउस में सूर्य होगा तो उसका घर लैंडमार्क बना रहेगा, घर फेमस होगा, खुला हवादार होगा। सेवेंथ हाउस में सूर्य होगा तो उसका रिलेशन लव लाइफ थोड़ा पार्टनर ज्यादा। सेकंड हाउस में सूर्य होगा तो लोग को बहम आ जाएगा, पता नहीं कितना पैसा हिसाब। और थर्ड हाउस में सूर्य होगा तो थर्ड हाउस का इच्छाओं का घर है, उसकी इच्छाएं जिज्ञासा सबको दिखाई देगी। उसकी छोटी छोटी ट्रेवल, छोटी छोटी यात्रा, छोटा छोटा काम, मैं कुछ भी काम करता हूं लोगों को दिखाई देता है। आपको ज्यादा यात्राएं होंगी। सिक्स हाउस में डिजायर, रोग को, शत्रुओं का, लोन का, जॉब का या बंधन का, वहां सूर्य बैठकर उन सब चीजों को हाईलाइट करता है। सूर्य टेंथ हाउस में आ जाता है तो उसको भी करियर हाईलाइट हो जाता है। सूर्य ग्यारहवें स्थान में बैठा होगा तो इसकी इनकम बढ़ेगा, गेन बड़ा भाई हाईलाइट हो जाता है, उसके पैसे हाईलाइट हो जाते हैं। सन सूर्य एक लाइट है। अगर सूर्य एट्थ हाउस में बैठा होगा तो उस व्यक्ति का नेचर किसी भी काम को खोजने में साइंटिस्ट बनेगा वो व्यक्ति, क्योंकि उसका वो जो हिस्सा है वो चमक जाएगा। उसके अंदर आठवां स्थान गड्ढे का होता है, गड्ढा में गहराई, नीचे तक जाना, वो हर बात की गहराइयों के नीचे तक जाने की इच्छा रखेगा। अगर सूर्य के साथ बुध जुड़ जाता है, आप ये जानते हैं सूर्य सब में गर्म ग्रह है, सब में बड़ा ग्रह है, इसके बाद नंबर किसका आता है? बृहस्पति का आता है। लेकिन बुध ग्रह सूर्य के चारों तरफ घूमता रहता है और ये सूर्य के सब में नजदीक है।
अगर सूर्य और बुध आपस में कुंडली में एक जगह पर बैठ जाते हैं तो सूर्य बुध आदित्य योग बन जाता है। बुध आदित्य योग बेसिक हो लेकिन बुद्धि नहीं है तो हम इस योग का क्या करेंगे, क्या फायदा? इंसान है, इस योग का क्या फायदा? इंसान चतुर हो जाता है लेकिन चतुराई का फायदा क्या अगर बुद्धि नहीं है? बुद्धि में लाइट लगने से इंटेलिजेंसी दिखाई देगी। बुद्धि है किसी के पास लेकिन ज्ञान तो बहुत है आपके पास, लेकिन ज्ञान का किसी को नहीं पता, तो उस ज्ञान का कोई फायदा होगा? लोग नहीं पहचान पाएंगे। बहुत ज्ञानी व्यक्ति संसार में पड़े हैं जिन्हें कोई जानता भी नहीं। ऐसा है या नहीं है निरोत्तम जी?
हाँ जी।
अगर जब उसके साथ लाइट लग जाती है तो वो व्यक्ति चमक जाता है, उसकी चर्चा पूरे पूरे हिंदुस्तान में, पूरे संसार में फैल जाती है।
यस।
अब बुध आदित्य योग को कैसे माने? बुध मीन्स ज्ञान और सूर्य मीन्स प्रकाश। अगर बुद्धि सूर्य के करीब आ जाएगी तो सूर्य से अस्त हो जाएगा, क्योंकि सूर्य के प्रकाश में खत्म हो जाएगी। और सूर्य बुध आदित्य योग जब भी कामयाब होता है, लेकिन अगर अब हम बारीकी से साइंटिफिक रखते हैं, उसे देखते हैं, अगर उसके अंशों में डिफरेंस है, उसकी दूरी है दस अंश की, तो वो आदित्य योग फल रहा है और अन्यथा वो आदित्य योग नहीं। एक व्यक्ति बहुत बुद्धिमान है, सूर्य का प्रकाश है, अगर बुध उसकी कुंडली में सूर्य बुध की युक्ति बन जाती है तो उसकी बुद्धि क्या प्रकाश दूर दूर तक फैलेगा। अगर सूर्य के नजदीक बुध आ जाएगा तो उसका प्रकाश नहीं फैल पाएगा। अलग अलग एंगल से देखते हैं, मरकरी बुध कितने पास है या कितने दूर है, मीटर तय करता है, उसको सपोर्ट ज्यादा मिल जाएगी। अगर उसका वो एंगल ज्यादा है तो सूर्य को और बुध को एक दूसरे की सपोर्ट मिल जाएगी, सूर्य से प्रकाशित हो जाएगा, तो वो व्यक्ति ज्ञानवान ज्यादा कहलाएगा। इसे बोलते हैं बुध आदित्य योग की तरह और भी योग है जिसमें व्यक्ति चतुर होगा मगर उसकी बुद्धि नहीं होगी। वैदिक ज्योतिष में किसी भी एक पॉइंट को लेकर प्रेडिक्शन नहीं दी जा सकती। यह भी देखना होगा उसके चार्ट में कितने योग हैं, कितने यूज करते हैं, हमारी भी बुद्धि का कार्य है। मंगल और सूर्य, सूर्य क्या है राजा और मंगल क्या है सेनापति।
सेनापति।
यह कितनी डिग्री के पास है या दूर है, यदि ज्यादा पास है तो जल जाएगी। मतलब जो सेनापति है वो अपने कार्य नहीं कर पाएगा जो करना चाहता है, क्योंकि राजा के करीब होगा और राजा उन बातों को बर्दाश्त नहीं करेगा। परफेक्ट होगा। सक्सेस जब ही होगी जब सेनापति अपना फुल फ्लैश होके, यदि कोई भी व्यक्ति अपने डिपार्टमेंट में फुल फ्लैश होके काम करता है तब कामयाब होता है, या दबाव में काम कर, करता है जब कामयाब होता है। बताइए।
पंडित जी फुल फ्लैश होता है जब।
ऐसे ही जब सेनापति mangal फुल फ्लैश होगा, सूर्य ऐसे दूरी पे होगा, तो वो फुल फ्लैश काम करेगा, राजा के लिए काम करेगा और राजा को भी अच्छा लगेगा कि मेरा सेनापति बहुत अच्छे काम कर रहा है। उदाहरण के तौर पे किसी का कोई भी नेचर है उससे कोई मतलब नहीं, जब वो हमारे पास आ जाता है तो हम उसके नेचर की अच्छाई बुराई दोनों दिखाई देती है, और दूर होता है तो खाली अच्छा ही अच्छा ही दिखाई। mangal में डिजायर होती है, इच्छा होती है, अगर उसमें लाइट लग जाए तो परफेक्ट उनका जो रिजल्ट आएगा परफेक्ट। mangal और सूर्य जहां बैठे होंगे उस स्थान को परफेक्ट एंगल से काम। सूर्य और शुक्र ये अगर फोर्थ हाउस में है तो घर में लग्जरी में लाइट लग जाएगी, घर में दिखावा ज्यादा। अगर सूर्य और शुक्र हैं तो वो दिखावे का काम करेगा, उसके घर में विदेशी सामान होगा। जब आप उसके घर में मिलने जाएंगे तो वो कहेगा ये विदेशी से मतलब है कि ब्रांडेड चीजें, उसे रखने का शौक होगा। शुक्र क्या है? लग्जरी की डिग्रियों के ऊपर सब कुछ डिपेंड होता है। अगर डिग्रियां सही अंशों पे हैं तो काम बढ़िया होगा, और डिग्रियां सही अंशों पे नहीं है तो काम अच्छा नहीं होगा। सूर्य जला देगा उसे। अगर शुक्र सूर्य के बिल्कुल करीब है तो उसकी लग्जरी, शौक, इच्छाएं खत्म हो जाएंगी, चाहे वो पति पत्नी का रिश्ता हो, चाहे घर की सुविधाओं का रिश्ता हो। इसलिए सूर्य शुक्र को यह माना गया है कि उसके लग्जरी जीवन खत्म होने से उस पति पत्नी में विवाद, तलाक तक की नौबत आई। सूर्य और बृहस्पति एक साथ बैठ जाएंगे तो वो व्यक्ति समाज को ज्ञानी दिखाई देगा। आध्यात्मिक ज्ञान इन सब का कारक जुपिटर होता है। आध्यात्मिक ज्ञान इन सब का कारक जुपिटर होता है। अगर सूर्य गुरु सूर्य के साथ बैठ गया तो आध्यात्मिकता के अंदर लाइट आ गई। जुपिटर से जुड़ी हर चीज में लाइट आ जाएगी, पर कितनी लाइट आ जाएगी वो उसके अंश पर डिपेंड करता है। यदि जुपिटर के बराबर में सूर्य बैठ गया तो उसके ज्ञान को खत्म कर देगा, अगर उसने दूरी बना के रखी तो उसके ज्ञान को चमका दे। चंद्रमा मन का कारक होता है। अगर कोई व्यक्ति सिद्धियां करता है, सिद्धियां अमावस के दिन ही क्यों करता है? अमावस के दिन चंद्रमा की लाइट नहीं होती, ग्रहण लग जाता है, और ग्रहण लगने पे मन स्थिर हो जाता है। मन में चंचलता कब होती है? जब मन फुल पावर में होता है। जब मन में चंचलता नहीं होगी और हम किसी भी काम को स्थित करेंगे, एक बार भी पढ़ेंगे तो वो बात दिमाग में बैठ जाएगी। इसलिए अमावस के दिन चंद्रमा शांत होता है, क्योंकि उस टाइम हमारा मन पूरे पावर में होता है और बड़ी बड़ी उछाल होती है। और जब अमावस का टाइम आता है तो समुद्र शांत होता है। सूर्य चंद्रमा, सूर्य चंद्रमा कभी भी पार्ट निगेटिव नहीं होता, एक पॉजिटिव एंगल भी होता है। सूर्य फादर होता है और चंद्रमा मदर। अगर सूर्य और चंद्रमा एक साथ बैठे हैं kundali के अंदर उनके अंशों को चेक करो। अगर सूर्य के अंश ज्यादा हैं उस घर में पिता का होल्ड होगा, पिता की चलेगी। हम कहते हैं ना कई बार कि महिला की चलती है, पत्नी का गुलाम हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ऐसा होता है नहीं होता समाज में?
होता है।
ऐसा नहीं है। अब देखिए कितनी बड़ी बात पकड़ में आई है आप लोगों को। अगर सूर्य की मात्रा ज्यादा है तो वहां पिता पावरफुल होंगे, और चंद्रमा की मात्रा ज्यादा है तो वहां माता पावरफुल होंगी, उसकी व्यवस्था को संभाल। सूर्य फादर, ये डिग्री पे डिपेंड करता है। अगर सूर्य को पावर ज्यादा है तो फादर मदर पर अच्छा, लेकिन चंद्रमा यहाँ बैठकर मन के अंदर बहुत सारी स्टेबिलिटी देता है। अब shani के बारे में हम बात करते हैं। shani एक अंधेरा है, एक रोशनी, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। shani और सूर्य, shani क्या है? अंधेरा, और सूर्य क्या है? लाइट। क्या लाइट और और अंधेरा एक साथ रह सकते हैं?
नहीं।
अब लॉजिक बता रहा हूं ना, shani और सूर्य एक साथ नहीं रह सकते। और ये क्या है? shani क्या है? बेटा, और सूर्य क्या है? पिता। अगर shani और सूर्य एक साथ kundali में बैठे हैं तो मैं ये कहूंगा उनको कि वो अपने बेटे को अपने से दूर रखें तो उनकी बनेगी, अन्यथा बाप बेटे की नहीं बनेगी। बेटा बाप से और बाप बेटे से दूर ही रहेंगे। सूर्य रोशनी अंधेरा, सूर्य और shani परम शत्रु हैं, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। इसी तरह से हमारे Lo Shu Grid के अंदर एक और आठ का अगर योग होता है तो पिता पुत्र की नहीं बनती। अगर किसी के मोबाइल के नंबर में एक, एक और आठ आ रहा हो तो पिता पुत्र में से पिता का कई बार जीवन अधूरा रहता है। shani वैराग्य का कारक है, डी अटैचमेंट का कारक है। shani रियल न्याय करने वाला है, सबसे बेटर प्लेनेट है। जब सूर्य और shani एक साथ आ जाते हैं तो उनको, उनके अंदर इंटरनल रिलेशन जो होता है बहुत अधिक होता है। सूर्य और shani आत्म मंथन की तरह कार्य करते हैं। सूर्य अगर कहीं पर वीक हो जाता है, सूर्य डरता है तो rahu ketu से ही डरता है। सूर्य, rahu ketu अदर प्लेनेट होते हैं, इनके पावर खत्म हो जाती है। rahu का काम टुकड़ों में बांटना है, ketu का सर होता नहीं, धड़ होता है। ketu एक एनर्जी है, rahu ketu के सेम फल देगा, लेकिन rahu के फल मिलेंगे कहीं ना कहीं। अब ये देखो सूर्य किस किस चीज का कारक है। पिता का कारक है, हड्डियों का कारक है, ज्ञान का कारक है, आध्यात्मिकता का कारक है। अगर सूर्य और rahu आ जाते हैं तो इन सारी चीजों में ग्रहण लग जाता है। सूर्य अपनी पावर खो देता है। प्रोफेशन में होगा वहां पे ग्रहण लग जाएगा। ब्रिलियंट होगा अगर उनकी क्रेडिट कोई और ले जाए। अगर क्या देखा है, कुछ लोग मेहनत करते हैं, अगर ग्रहण लग जाता है उसका फायदा तो दूसरा आदमी उठा लेता है और वो व्यक्ति बेचारा मेहनत करके रह जाता है। rahu का काम है टुकड़ों में टुकड़ों में बांट। के, ketu का असर होता ही नहीं।
ketu को तो देना कुछ आता ही नहीं। ketu एक एनर्जी है, rahu ketu के सेम फल होंगे, लेकिन rahu के फल मिलेंगे कहीं ना कहीं। अब ये देखो सूर्य किस किस चीज का कारक है, पिता का कारक है, मैंने बता दिया, ब्रिलियंट होगा। व्यक्ति को अपने पिता से नहीं बनती, अपने पिता को सपोर्ट नहीं मिल पाता। सूर्य से जुड़ी चीजें कितनी भी चीज हो प्रॉब्लम देगी। अगर सूर्य और rahu का योग बना हुआ है, पिता पुत्र में नहीं बनेगी। सूर्य और ketu का है तो रिफ्लेक्शन नहीं मिलेगा, उल्टा वापस आएगा। सूर्य का योगा योग भास्कर योग, सूर्य से दूसरे में बुध, बुध से और ग्यारहवें और चंद्र से पांचवें भाव में नवे में गुरु हो तो इस, इस युग को, इस योग से व्यक्ति धन बलशाली बनता है। मीन का सूर्य चंद्रमा कर्क में लग्नस्थ हो तो यह प्रबल राजयोग।